अलोग दोस्तों नमस्ते मैं अपनी शालेल पर आप सब का स्वागत करती हूँ दोस्तों इस बक्त मैं एस लेटर यानि कि आपके पार्टनर का नाम एस लेटर से सुरुवात होता है उनकी फीलिंगस आपके लिए क्या है एस Ace Later वाले ठीक है आपके पार्टनर का नाम अगर शुरुवात होता है Ace से उनकी feelings जो है आपके लिए क्या है तो बिल्कुर relax हो जाएं intention सही रखे Ace Later से मैं देखना चाहती हूँ क्यों उनकी feelings क्या है आपके लिए Ace Later वीवर्स के पार्टनर का नाम जो है Ace Later से शुरुवात होता है उनकी feelings क्या है वीवर्स के लिए Transformation एक नई शुरुवार The Handman देखे Six of Cups है वाडम दड़ेक से है ठीक है देखे आपके पार्टनर आपको लेकर एक नई शुरुवात करना चाह रहे है ठीक है देखे लिए इनके लाइप में कुछ ऐसे एनरजियां है जहां ये खुद confused है या आपको उफर करना चाहते है Six of Cups की एनरजियां ये पर्सन कहीं न कहीं अपने life में balance नहीं कर पा रहे है ठीक है थोड़ा confused है और उन्हें लगता है कि आज कले कुछ जादा ही आप अपने आप में बीजी हो अपने life में बीजी हो अपने career में बीजी हो अपने उपर जादा focus कर रहे हो लेकिन उनको पता है कि आप उनसे बहुत प्यार करते हो आपके partner एक नहीं शुरुआत चाहते हैं death की energy the world की energy है लेकिन situation सही नहीं है फिर भी आपके partner कहीं न कहीं आपके बारे में सोचते हुए नजर आ रहे हैं उन्हें उन्हें आपको offer करना है ऐसा वो सोच रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि आप उनकी soulmate हो और इस connection को वो feel तो करते हैं लेकिन कुछ ऐसे problems इनके life में हैं जहां ये confused हैं कुछ खुद से confused हैं life से confused हैं इस रिस्ते को लेकर confused हैं लेकिन वो आपको offer करना चाहते हैं death की energy है तो ये transformation के साथ एक new beginning चाह रहे हैं the world की energy है एक नए शुरुआत चाह रहे है आपके partner जो आप दोनों के बीच में कहीं ना कहीं कुछ problem चल रही है जिस वज़े से आपके partner confused हैं लेकिन इस confusion के बाब जूद भी ये person इस वक्त आपको offer करना चाहते हैं एक नई शुरुआत हो सकती है एक new beginning हो सकती है balance करने की कोशिस करने offer करने की कोशिस करने हैं तो ये है इस वालों की energy जिनके partner जिनके नाम एस लेटर से शुरुआत होती है छिक है थैंक यू सो मच and God bless you